लंज पेपा और जोज दादी और दादा पिक के घर लंज पर आए हैं दादी पिक, दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों, खाने के लिए बगीजे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, जेदे दी हलो पेपा जोज, ये है दादा पिक का सबजियों का बगीचा, ये सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई है ये क्या है, दाइनोसार एक डाइनोसार चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजिया चुनते है पेपा, तुम्हें टमाटर पसं है? जी दादा पेग जोज, क्या तुम्हें टमाटर पसं है? ना जोज को टमाटर पसं नहीं है तुम्हें सलाद के पत्ते पसं है? जी दादा पेग ना जोज को सलाद के पत्ते भी पसं नहीं ओफो, मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जो जोज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसं है? यक जोज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जोज तुम्हें कौन सी सब्सी पसंद है? चोकलेट केक भुट तु जोज, चोकलेट केक कोई सब्सी थोड़ी है? सब्सीयों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शाद जोज को वो पसंद आएंगी वाँ, बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दोना होगा पेपा और जोज, दादी पिग की सब्सीया धोने में मदब कर रहे हैं अपर सब दोना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पीज़ा बनाया है और ये रहा सलाद, दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जोज ने अपना पीज़ा खाया पर जोज को टमाटर सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ जोज क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं नई जोज इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खा कर तो देखो याक जोज ये खीरा है डादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो बहुत ही स्वादिश्ट है ओहो रो नहीं जोज देखो मैं क्या बनाता हूं अब ये बन गया है डाइनसार जोज को डाइनसार बहुत पसंद है जोज टमाटर सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश जोज थोड़ा और लोगे जोज बढ़ गया जोज क्या तुम और टमाटर सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जोज का पेट भर गया है जोज क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते जोज और कुछ भी नहीं खा सकता ओ तुम ये चोकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते चोकलेट केक वावा लगता है जोज को दोबारा भूक लग गई तब म्यूजियम पेपार उसका परिवार म्यूजियम जा रहे हैं डदी, म्यूजियम क्या होता है? एसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिल्चस्प चीजे होती हैं आपसे भी पुरानी? हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीजे भरी पड़ी हैं मुझे राजा रानी का कमरा देखना है वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डाइनसौर है वो दाइनसौर हलो मुम्मी पिग हलो मिस राबिट कितने टिकेट शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे डाइनसौर और एक डाइनसौर पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और राणयों की चीज़े है वाँ, डाइनसौर पर जॉज को असली डाइनसौर देखना है रोना मत जॉज इसके बाद हम जाइनसौर देखने जाएंगे पैपा, ये सारे चीज़े कई साल पहले रानी इस्तमाल करती थी ये है रानी की खास कुरसी उसे सिंघासन कहते है बहुत सुन्दर है ये है रानी की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पैपा ये है रानी का सोने का मुकुट वाव बहुत सुन्दर है ममी रानी का टीवी कहा है पेपा, उस समय टीवी नहीं होते थे टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे? नहीं, उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे वो दिन भर क्या करते थे? मामी, अगर मैं रानी होती, तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यम्म्म, यम्मी क्या आपको कुछ और चाहिए, रानी पेपा? हाँ, और केक प्लीज अभी लाकर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैरी डैरी, मैं हूँ रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुक ना होगा ओ, मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जोर्च, ये डाइनसौर का कमरा है डाइनिशा डाइनसौर का है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है वाँ ये असली डाइनोसौर की हड्या है दाइनुसार जोर्ज खुद को डाइनोसौर समझ रहा है डाइनोसौर आगया बचाओ, बचाओ डाइनोसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाइडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है मामी जिस कमरे में केक्स है डाइडी पिक को पसंद है मीजियम का क्याफे चलो, आकर खालो ओ हाँ ये सबसे अच्छा कमरा है साफ सपाई करना पैपो जोज अपने कमरे में अपने खिलोनों के साथ खेल रहे हैं जोज, चलो गुडिया और डाइनसौर्स के साथ खेलते हैं वो क्या है, एक बर अंकर राक्षस है डाइनसौर्स ये एक डाइनसौर है, बचाओ, बचाओ डाइडी पिक बाहर के कमरे में अखबार पढ़ रहे है ममी पिक अपने किताब पढ़ रही है बचाओ, वो क्या कर रही है पेपा, जोर्च, क्या चल रहा है ये इतना शोर कैसा बचाओ, ये क्या हो रहा है कितना शोर कर रहे हो और फर्ष पर ये कितना सामान पढ़ा है इस पर गिर कर किसी को चोट लग सकती है कोई सचमच गिरा है और उसे चोट भी लगी है अरे बापरे, बैचारे डाडी पिग अब चलो बच्चो, थोड़ी साफ सफाई कर ले पर मामी, हम गुडिया और डाइनोसार से कहल रहे हैं सफाई करने के बाद तुम खेल सकते हो पर ये तो सारा जोज का सामान है अच्छा सचमच, तो ये जोज का ही खुबसरा ड्रेस होगा है ना नहीं, शायद थोड़ा सा सामान मेरा है तो चलो, मैं सफाई करने में जोज की मादद करूगा और मामी पेक पेपा की क्यों ना हम रेस करें, लडकियों लडकों के बीच बहतरीन आइडिया है, देखते हैं पहले सफाई कौन करता है एक, दो, तेन हम जीत रहे हैं नहीं, बिलकुल नहीं ये रहा ओ, ये क्या है टेरी, मैं तुमें कब से डून रही हूँ जल्दी पेपा, टेरी को अपने खिलोने के बकसे में रखो डाल दिया अब ये किताबे बढ़िया ये क्या है यहाँ ताइनसार सही कहा, टाइनसोर की किताब है ये जोज की पॉपप किताब है ये टाइरानसोरस रेक्स है टाइरानसारस रेक्स सही कहा तो, ये तो प्रांतसोरस है प्रॉंक्तिसूरिस। बिल्कुल सही। और यह है ट्राइसेराटॉप्स। ट्राइसेराटॉप्स। हाहाहा। सही कहा जॉर्ज। जॉर्ज को डाइनसौर्स बहुत पसंद है। यादी। जॉर्ज। आपने सपाई करना रोक दिया है। आप रेस हार जाओगे। अरे हाँ, रेस हार जाओगा। चलो जॉर्ज। ये किताब वापस रख दो। डैड़ी, आप अएच धिरी धिरे सपाई कर रहे ये हैं। ममी और मैं गदने वाले हैं। मैं। हम गोले हैं। हम जीत गये। है, हम जीत गये। हम सब जीद गये, देखो कमरा कितना साफ लग रहा है, कितना साफ कमरा है, सब को शाबासी, मामी, अब जब हमने कमरा साफ किया है, तो क्या हम गुडिया और डाइनसार से खेल सकते है, हाँ, अब तुम अपना खेल शुरह कर सकते हो, येपी, मेरी सारी गुडियां कहा है, मिस मिल गए दाइनसार यह दाइनसार है कमरा फिर से गंदा हो गया चलो थोड़ी देर के लिए तो साफ था लंच पेपा और जॉज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए है दादी पिक दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीचे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक हलो पेपा जॉज यह दादा पिक का सबजियों का बगीचा यह सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई है यह क्या है दाइनसार एक डाइनसार हो हो चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजियां चुनते हैं पेपा तुम्हें टमाटर पसंद है जी दादा पेप जॉज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है ना जॉज को टमाटर पसंद नहीं है तुम्हें सलाट के पत्ते पसंद है जी दादा पेप ना जॉज को सलाट के पत्ते भी पसंद नहीं ओफो मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जॉज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है यक जॉज को खीरा पसंद नहीं और सलाट के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जॉज तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है चोकलेट केक पुट्टू जॉज चोकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है सब्जियों का जब अच्छा सलाट बन जाए तब शायद जॉज को वो पसंद आएंगी वाँ, बढ़िया टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा पहले इनहें अच्छे से दुना होगा पेपा और जॉज दादी पिग की सब्जिया धोने में मदद कर रहे हैं पस अब दूना पहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाट पत्ते और खीरे का सलाट बनाया दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाद दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जोज ने अपना पिज़ा खाया पर जोज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ जोज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं? नए जोज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खा कर तो देखो या जोज, ये खीरा है दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है या सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं, जोज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जोज जोज को डाइनसौर बहुत पसंद है जोज, टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश जोज थोड़ा और लोगे जोज बहुत गया जोज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जोज का पेट भर गया है जोर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते? जोर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता. ओ, तो तुम ये चोकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते? चोकलेट केक? वावाव, लगता है जोर्ज को दोबारा भूक लग गई. जोर्ज का मन पसंद खिलाओना है, मिस्टर डाइनसार. डाइनसार. जोर्ज को मिस्टर डाइनसार बहुत पसंद है. कभी-कभी जोर्ज को मिस्टर डाइनसार से प्यापा को डराने में मज़ा आता है. वावाव, बहुत डराऊना है. खाने के वक्त मिस्टर डाइनसौर जोज के पास पैठे हैं यह क्या हो रहा है यह तुम थे जोज या फिर मिस्टर डाइनसौर टाइनसौर दहाने के समय जोज मिस्टर डाइनसौर को अपने साथ नहलाता है गुद नाइट पैपा गुद नाइट ममी गुद नाइट जोज और गुद नाइट मिस्टर डाइनसौर जब जोज सोने के लिए जाता है तो मिस्टर डाइनसौर भी उसके साथ सोते हैं जोर्ज का मन पसंद खेल है मिस्टर डाइनासौर को ऊपर हवा में उच्छालना और उन्हें पकड़ना जब वह वाबस नीचे गिरते हैं पैपा और डैडी पिग ड्रॉट्स खेल रहे हैं मैं चीप कही डाडी ओ शाबाश पैपा जोर्ज जोर्ज क्या बात है बेटा डाइनासौर जोर्ज मिस्टर डाइनासौर खोगे क्या जोर्ज ने मिस्टर डाइनासौर को खो दिया फिक्र मत करो जोर्ज हम मिस्टर डाइनासौर को ढून लेंगे ये तो एक जासूस का काम है याडी क्या होता ये जासूस पैपा जासूस एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूणने में माहिर होता है मैं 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 चीजें ढूणने में माहिर हूँ तो ठीक है पैपा ही जासूस है जोच मैं हूँ जासूस मैं मदद करूँगे मिस्टर डाइनसौर को ढूणने में मुझे लगता है जासूस को जौछ से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए जॉर्ज मिस्टर डाइनसौर कहा है जॉर्ज नहीं जानता कि मिस्टर डाइनसौर कहा है जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डाइनसौर कहा हो सकते हैं मुझे पता है मुझे पता है वह कहा है जॉर्ज जब भी नहाता है मिस्टर डाइनसौर उसके साथ होता है तो Mr. Dinosaur टब में होंगे? Mr. Dinosaur टब में नहीं है. मुझे पता है Mr. Dinosaur कहां है. जोज हमेशा रात को Mr. Dinosaur को अपने बिस्तर पर सुलाता है. इसलिए वो वहीं पर है. Mr. Dinosaur जोज के बिस्तर में भी नहीं है. शायद हमें गार्डन में ढूनना चाहिए. हाँ, गार्डन, मैं वहीं कहने वाली थी. Mr. Dinosaur कहां है? Mr. Dinosaur को ढूनना बहुत मुश्किल हो रहा है. Mr. Dinosaur यहां कहीं नहीं है. जोर्ज, तुम्हें Mr. Dinosaur को हवा में उच्छानना पसंद है? मुझे लगता है इस बार तुमने Mr. Dinosaur को थोड़ा ज्यादा ऊपर उच्छाल दिया है. वह वहा है, वह वहा है. मैंने पहले देखा. शाबाश, पेपा. तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो. जोर्ज, Mr. Dinosaur को वापस बाकर बहुत खुश है. शायद पेड़ों के पास डिनसaur से खेलना एक अच्छा इडिया नहीं है. आज स्कूल मेले का दिन है. पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है. यह हैं पेपा के दोस्त, कैंडी कैट, सुजी शेप, डैनी डॉग, रिबेका रैबिट और पेड्रो पोनी. हेलो दोस्तों! मुझे श्कूल फीट अच्छा लगता है. मुझे भी! तुम्हें क्या अच्छा लगता है? फीस पेड़िंटिंग करना। गुबारित पसंद है। मुझे सबसे ज्यादा उचलने वाला कासल पसंद है। मुझे सब कुछ अच्छा लगता है। हो बहुत अच्छी पसंद है पेपा फिर मिलेंगे पेपा फिर मिलेंगे जॉर्ज तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है या या ओ टिया मेले में कोई डाइनसाॉस नहीं है जॉर्ज शायद हम एक डाइनसाॉर गुबारा ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसा मिस रइबट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है तो एलो सुजी अब तुम्हें एक टाइगर जैसी लगती हो थेंक्यू मिछ रइब ताइगर जैसी लगती हो metro मुझे तुम्हारा चहरा अच्छा लगा सूजी क्या तुम पुशी-क ओ नहीं में टाइ ताइगर बना सकती हूँ? ठीक है, टाइगर बना दीजिए. लो हो गया पैपा, अब तुम्हे एक टाइगर हो. मैं टाइगर हूँ. जोर्ज, तुम क्या बनना चाहते हो? टाइणोसौर. एक डाइणोसौर? उसके बज़ाए एक टाइगर कैसा रहेगा, मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ मैं टाइगर हूँ मैं भी टाइगर वुफ वुफ नहीं बोलते तुम्हें कैसे पता क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लिया होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ कैंडी क्या तुम हमें सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं ओके टाइगर ब टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं पर जब टाइगर खुश होते हैं तब वो पर करते हैं पर हेलो बच्चों ओ ये क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइकर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलेफिंट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लाइन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट वाला हाँ मेरे पास ये सब हैं और सबसे जरूरी है हम एक डाइनसार का गुबारा चाहिए जरूर्ज के लिए मेरे पास डाइनसार का कोई गुबारा नहीं है फिक्रू मत करो जरूर्ज मेरे पास एक आइडिया है गया हम यह दो लंबे springs ले सकते हैं सब लोग उसको देखो डेडी पिग वपारे से क्या कर रहे है बन गया क्या कोई बता सकता है ये क्या है प्रूंट नहीं यह है डाइनासार बिलकुल ठीख डाइनासार डाइडी पिग पैपा को उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सब को उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है पैपा और जॉज पिकनिक मना रहे है ये लो तुम्हारे लिए औरंज जूस क्या कहना चाहिए टेड़ी? बहुत बहुत थैंक्यो पैपा ओ कोई बात नहीं टेड़ी और ये है औरंज जूस तुम्हारे लिए डाइनसौर और तुम्हे क्या कहना चाहिए? बहुत अच्छे मिस्टर डाइनसौर क्ये टेडी और मिस्टर डाइनसौर को कुकी चाहिए? हमें बहुत पूक नहीं है इसलिए पेपा और जॉज सारी कुकी सखा सकते हैं थैंक यू टेडी ये अजीब आवाज कैसी पेपा जॉज जल्डी घर के अंदर आ जाओ ममी एक बहुत ही डरावनी आवाज आई ये गड़गड़ा हट है पेपा इसका मतलब बहुत ज्यादा बारिश के साथ तूफान आएगा जल्डी बारिश रोने से पहले घर के अंदर आओ घबराओ मत बारिश आने में अभी बहुत देर है आकाश जादा और जादा गहरा होता जा रहा है तूफान आने वाला है पेपा, जोच, क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए टाइनिसार अच्छा है, मिस्टर डाइनिसार सुरक्षित है टेड़ी, मैंने टेड़ी को वही पर छोड़ दिया, वो गीला हो जाएगा अब दामद करो पेपा, टैड़ी पिक तुम्हारा टेड़ी ले आएंगे जल्दी करो टैड़ी पिक, अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के बारे में सब पता है, अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था बारिश होने में अभी बहुत वक्त है पेचारा टेडी पूरा भीग गया हाँ बेचारा टेडी चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टेडी ये लो टेडी तुम सुख गये पर बेचारे टेडी का क्या मैं भी तो भी गया हूँ ओ सॉरी डाडी पेग आपको भी सुखा देते हैं ये देखो डाडी पेग बिल्कुल सुख गये पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है फर्ष गीली हो रही है अरे बाबरी अब हम क्या करेंगे डाडी पेग शिंता की कोई बात नहीं डाडी पेग बूंदें कठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है शाबाज डाडी पेग बहुत ही आसान था यह क्या जल्दी पानी चमाका नेकले कुछ और लेकर आओ बहुत अच्छे पेपा बहुत ही आसान था मामी मुझे बहुत डेर लग रहा है टरो मत बच्चों कुछ नहीं होगा हर एक चमक और शोर के बीच गिंती करते हैं और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा एक दो तीन तीन पर पांख पर तुफान दूर जा रहा है तुफान शान्थ हो गया है तुफान की वज़ा से बगीचे में मिट्टी के कई गड़्े बने है पेपा को मिट्टी के गड़्ों में कूदना बहुत पसंद है मुझे तुफान बहुत पसंद है उनकी वज़े से मिट्टी के गड़्े बनते हैं पोस्टमेंड मिस्टर जेब्रा पेपा के घर पर एक पार्सल दे रही है आपके लिए पार्सल है मिस्टर पीग थैंक यू मिस्टर जेब्रा बाई बाई इतने छोटे पार्सल में डाइनसोर कैसे हो सकता है मुझे लगता है ये एक नया खिलोना है तुम बहुत करीब हो मुझे पता है इसमें क्या है आपका नया कैमरा डाडी पिक का नया खिलोना विलकुल सही ये मुवी कैमरा है हम इससे फिल्म बना सकते हैं और उसे टीवी पर देख सकते हैं क्या मैं से पहले इस्तेमाल कर सकती हूँ इसे इस्तेमाल करना तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल है मुझे भी इंस्ट्रुक्शन्स पढ़ने होंगे ये तो मेरे लिए भी मुश्किल है सूजी शीप की ममी के पास एक मुवी कैमरा है वो उसे ऐसे स्विच आउन करती है ओहो शावाज पेपा मुवी 3000 खरीदने के लिए शुक्रिया मैं आपकी पहली मुवी शूट करने के लिए बेताब हूँ क्या इस आवाज को बंद करने का कोई तरीका है मुझे नहीं पता मुवी 3000 खरीदने के लिए शुक्रिया सूजी के कैमरा में ये बटन दबाने से ये आवाज बंद हो जाती है मुवी 3000 अब वो आवाज नहीं आएगी शाबाश पेपा तो पहले किसका विडियो लू डाड़ी मेरा लीजिये ओके पेपा हेलो मैं पेपा पिग जलो आजाओ सब लोग हेलो मैं पेपा पिग फिर्षे फिर्षे अच्छ ठीक है किपा पेपो है अले हेलो मैं हूँ पैपा पिग पिग पिटे फिर्से पिर्से छलो आप कोई नया वीडियो बनाते हैं मैं जानती हूं डाड़ी पिग आप कमरे से बाहर जाए हम आपके लिए एक मुवी बनाएंगे अच्छा इडिया है जब तक मामी पैपा और जॉज एक सीक्रिट मुवी बना तब तक डाड़ी पिग को किचन में रुखना होगा जांकना नहीं डाड़ी पिग अब हम सबको कुछ करना होगा जॉज पहले तुम करोगे क्या हो गया क्या मैं अंदर आके देख सुकता हूँ हो गया अब आप अंदर आ सकते हैं जॉज ने एक मुवी बनाई है और पैपा ने भी तो चलो पहले जॉज की मुवी देखते हैं इसमें जॉज एक डाइनसार बना है ये तो बड़ा डरावना डाइनसार बना है यह क्या जोज ज़र गया ज़रो मच जोज टीवी पर कोई असली डाइनिसौर नहीं है वो तैनिसौर अब पेपा की मुवी देखेंगे अब यह कौन है मैं हूँ डाडी पिग अच्छा मेरा पेट बहुत बड़ा है क्योंकि मैं बहुत सारी कुकीज खाता हूँ मेरा पेट बड़ा नहीं है पर यह बाद सच है कि मुझे कुकीज पसंद है और अब जितनी ज्यादा खाएंगे आपका पेट उतना ही बड़ा होगा चलो अब आगे क्या है यह है मेरा प्यारा चोटा भाई जोज यह है ममी पिग और यह पैउ और यह है असली डाड़ी पिग पैपा की क्लास एक नाटक करने वाली है सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है उन्हें घर में प्राक्टिस करनी होगा पैपा हुगी लिटील रेड राइडिंग हुड वम्मी पिग ने पैपा को तयार किया है और डादी पैपा की प्राक्स में मदद कर रहे है तो बताओ पैपा तुम्हें क्या बोलना है मैं हूँ लिटिल रेड राइडिंग हूड बहुत अच्छह उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूं मैं दादी से मिलने जा रही हूं शाबश पेपा डानी डॉग बनेगा बड़ा बुरा भेडिया दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं मैं हूँ बड़ा बुरा भेडिया कि बोलने के बाद हसना नहीं डानी तुम्हें डरावना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ मैं हूँ एक बड़ा पुरा भेडिया और मैं तुम सबको खा जाओंगा देखा हां सच मुझ बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है नहीं तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये मैं तुम्हें बगा दूँगा बुरे भेडिये शाबाज पेड्रो रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है मैं क्या बोलू ममी देखते हैं नातक के शुरुवात में बड़ा बुरा भेडिया तुम्हें अलमारी में बन कर देगा नातक के अंत में तुम्हें शिकारी स्कूल में नाटक देखने सभी आए हैं आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज कलाकारों की फोटो लेना मना है ऐसा मत कीजिये और अब शिरू करते हैं हमारा नाटक दादी घर पर है पर ये मैमान कौन है मैं हूँ बड़ा बुरा भेड़िया क्या बात है दानी ओहो, आगे क्या बोलना है ये दानी भूल गया दादी, आप अलमारी में चले जाओ अलमारी में जाओ पड़ा बुरा भेड़िया दादी बनने की नकल कर रहा है मैं हू लिटिल रेड राइडिंग होड मैं दादी से मिलने जा रही हूँ तुम मेरी दादी नहीं हो तुम मेरी दादी नहीं दिख रही हो तुमारी आखे कितनी बड़ी है तुमारे दाद कितने बड़े है तुम मेरी दादी नहीं हो तुम एक बड़े बुरे भेड़िये हो बचाओ कोई बचाओ बचाओ पर देखो यहां कौन आया है यह है शिकारी पेद्रो बचाओ कोई बचाओ बिल्कुल सही वक्त पर शिकारी पेद्रो पेद्रो थोड़ा शर्मीला है पेद्रो क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलू हाँ प्लीज जिया दाजी हुरे तांक यू शाबाश शाबाश बहुत अच्छे पेड्रो तुमने बहुत अच्छा किया तुम बलकुल मेरे जितने अच्छे थे तांक तुम बलकुल पेड्रो ऑर जॉज प्लेग्रूप में जा रहे हैं यह जॉज का पहला दिन है जॉज॑ क्या तुम्हें प्लेग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है ताडी मुझे लगता है जॉज अभी प्लेग्रूप के लिए बहुत छोटा है वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसार वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खिरना चाहती हूँ ना कि जोज और उसके डाइनसार से ओ जिया पैपा जोज के साथ प्ले ग्रूप में जाना नहीं चाहती हम पहुंच गए तैड़ी आपको यकीन है जोज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाई बाई मेडम गजल प्लेगुट के बच्चों की देख भाल करती है है हेलो यह है मेरा छोटा भाई जोज हेलो जोज काश मेरा भी एक जोज ऐसा छोटा भाई होता सच में हेलो मैं हूँ डानी डॉग क्या यह डाइनसार है यह सिर्फ एक खिलोना डाइनसार है डाइनसार शांदार वह डाइनसार घ्रली अहां सच में टरावना है यह शांदार है जोज मेरा भाई है और वो कमार का है पैपा को उपने चोटे भाई जॉज पर गर्व है चलो हम जॉज को बताते हैं कि तस्वीरें कैसे बनती हैं जॉज की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हां मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करना है जॉज आज मैं तुम्हें सिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करते हैं है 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 तो मैं तुम एक बड़ा सबकल करो नहीं जॉज यह रंग सही नहीं है अब तुम हूल की पत्पीयों को प्यन करो जॉज… यह सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडीयों पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जोर्ज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जोर्ज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये राइनसौर जोर्ज और पेपा की तस्वीरों को दीवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के मम्मी बाबा उन्हें बेने आ गए है क्या जोर्ज फिर से आ सकता है हाँ और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोर्ज दाइनसौर गर्ली एक और डाइनसौर की तस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शानदार हाँ शानदार शानदार पैपा और जोर्ज ग्रैनी पिक और ग्रैन्पापे के घर खेल रहे हैं शानदार ग्रैन्पाप पक्ड़ो पक्ड़ो ओ ये क्या है टाइनसौर एक डाइनसौर ग्रैन्पाप क्या कर रहे हैं मैं ये बीज बो रहा हूं बीज बीज क्या करते हैं बीज बड़े होकर पौधे बनते हैं मैं बस एक छोटा छेद बनाऊंगा और उसमें बीज डाल दूँगा फिर मैं इसे मिट्टी से ढख दूँगा और पानी डालूँगा मेरे बाग की हर चीज इन छोटे बीजों से ही उगी है यह बड़ा सेब का पेड भी यह चोटा बीज बड़ा होकर एक छोटा सेब का पेड बन जाएगा इस तरह और यह चोटा सेब का पेड बन जाएगा एक बड़ा सेब का पेड इस तरह और इस सेब में बहुत सारे बीज है और सेब के पेड़ुगाने के लिए इल्कुल ठीक ग्राणपा ग्राणपा मुझे भी एक बीज लगाना है क्या तुम एक स्ट्रॉबएरी का बीज लगाओगी यह बीज बढ़कर एक प्यारा स्ट्रॉबएरी का पौधा बन जाएगा पहले एक छोटा छेद बनाओ फिर मैं यह बीज डालूंगी और मित्ती से डग दूंगी क्या मैं इसमें पानी डालूं नई नई मैं पानी डालूंगी ठीक है अब हमें इसके बढ़ने का इंतजार करना है पैपा और जॉर्ज बीज के बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं इसमें तो कुछ भी नहीं हो रहा है तुम्हें धीरज रखना होगा पैपा इसको बढ़ने में बहुत समय लगेगा पैपा जोज घर जाने का समय हो गया लेकिन हम इस पौधे के बढ़ने का इंतिजा कर रहे हैं मुझे चाय के साथ स्ट्रॉबेरिज चाहिए चिंता मत करो प बीज एक पौधा बन चुका होगा और पेर हमें स्ट्रॉबेरिज मिलेंगी हाँ आव चले पैपा बाइबाइ ग्रैणपा बाइ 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 स्ट्रॉबेरी ग्रेंट्पैपी στα कई पौढ करते हैं कुछ दिनों बाद पैक चोटे से पौढ को बड़ा जीरे घ्रा जता गया फिरें ग्रेंट्पै पको बहुत हास कुछ दिखा स्ट्रोबेरीज ग्रेंपा हम आ गए पैपा और जॉर्ज फिर से खेलने आये हैं ग्रेंपा ग्रेंपा क्या मेरा पौदा बढ़ गया हाँ देखो स्ट्रोबेरीज शुक्रिया ग्रेंपा ग्रेंपा क्या हमको और गा सकते हैं हाँ, अब जोर्ज की बार ही है लगाने की हाँ, जोर्ज तुम लगाओ गाजर ग्रेंटपा, मेरे ख्याल से जोर्ज गाजर लगाना चाहता है जोर्ज, क्या तुम गाजर उगाना चाहते हो? ना तुम क्या उगाना चाहते हो? जॉर्ज ने कुछ सोच लिया है जो वो उगाना चाहता है टाइनसार जॉर्ज उगाना चाहता है एक डाइनसार पेड तुम भी जॉर्ज टाइनसार पेड पर नहीं उगते है टाइनसार प्रिंसेस रात हो चुकी है पेपा और जॉर्ज सोने जा रहे है गुड़ नाइट पेपा और जॉर्ज मामी टैड़ी बोलो पेपा मुझे नेन नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे पर शायद George को नींद आ रही है और उसे कहानी नहीं सुननी George, क्या तुम्हें कहानी सुननी है? हाँ, बोलो ठेक है, मैं तुम्हें सिर्फ एक कहानी सुनाऊंगा अगर डाडी पिक ने तुम्हें कहानी सुनाई तो प्रामिस करो कि तुम दोनों सो जाओगे हम प्रामिस करते है तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसिस की कहानी सुनाऊंगा क्या ये एक अच्छी कहानी है? लगता है बोरिंग है बोरिंग नहीं, बल्कि बहुत अच्छी है क्या उसमें एक छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बात है करती रहोगी तो डाड़्य केसे सुनाएंगे? सुर् किया ये कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है ढाड़ी? हाँ, ये कहानी में एक छोटी राजकुमारी है हम्... एक स्लीपी प्रिंसिस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी, और उसे कहते थे Sleepy Princess. टाड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये में बाद में बताऊँगा. क्या Sleepy Princess बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर. उसे अपने आपको आईनी में देखना बहुत पसंद था. ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ. उस महल में और कौन-कौन रहता था? अब, वहाँ अब… उस महल में रहते थे एक छोटा सा प्रिंस, क्वीन ममी, और केंग डाड़ी. बिल्कुल, वो सभी साथ रहते थे. या केंग डाड़ी का भी पेंट बढ़ा था? बिल्कुल नहीं, वो तो हैंडसम थे, मेरी तरह. और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था. डाइनसार. डाइनसार? अरे हाँ, वो ड्रागन नहीं था, वो डाइनसार था. बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसार था. वो वाँ, वो वाँ, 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 वाँ ताड़ी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे? वही तो बता रहा हूं, वो क्या हुआ, शाम हो गई, तारे और चान दिखने लगे, और सब को बहुत मींद आने लगे और सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई पेपा, नेंग आ रही है नहीं डाड़ी, मुझे बिल्कुल नेंग आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी, कानी कान सुनना है कि नहीं? पेपा को तो नेंग नहीं आ रही होगी, पर स्लीपी प्रिंसेस सु गई थी सारा दिन आइने में देखकर, वो पूरी थरा से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूँ और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नेंद सु गई कहाने के लिए थैंक यू, किंग डाड़ी और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बढ़ा मजा आया गर्मी का दिन सूरत चमक रहा है, बहुत ज्यादा धूप है कितना प्यारा सुहाना दिन है पैपा और जॉज ने अपने जूते पहने हुए हैं मिठी के गड़ों में कूदने के लिए मजे मिठी के गड़े बहुत पसंद है ओफो, धूप इतनी तेज है कि सारे गड़े सूख गए है ममी, टैरी, गड़े सारे सूख गए है और हम उनमें कूद नहीं सकते कोई बात नहीं पैपा, इतनी धूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो हाँ, स्विमिंग पूल लेकिन पहले तुमें अपने स्विमिंग कॉस्चिम पहनने होगी जी ममी पिग पैपा और जॉज ने अपने स्विमिंग कॉस्चिम पहन लिये है ममी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्चिम पहन लिया है और डाडी पिकनली सुमिंग कौशिम पहन लिया है बहुत धूप है तुम्हें सनक्रीम की जरुरत पड़ेगी याक बहुत चिपचिपा और गंदा है याक हो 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 इसकी क्या जरुरत है है आज हम सब को जरुरत है ओ हो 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 चलो चार्ज इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं डाडी पिग पैडलिंग पूल में हवा भर रहे है कितना आसान है पैपानी पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया पानी कहा है पैपा और जोज को अपना पैडलिंग पूल बहुत पसंद है मिस्राबिट आइसक्रीम लाई है आईसक्रीम गर्मी के दिनों में मिस्राबिट आईसक्रीम बेचती है मामी, डाड़ी, क्या जोज और मैं आइस्क्रीम खा सकते हैं? अच्छा ठीक है, वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है हुरे! क्या मुझे भी आइस्क्रीम मिलेगी? सबको आइस्क्रीम पसंद है हलो मामे पिक, पेपा और जोज हलो मिस्स राबिट आपको कौन से आइस्क्रीम चाहिए? क्या मुझे कौन मिल सकता है, प्लीज? हाँ, जरूर मिल सकता है, पेपा तैंक्यू मेरे लिए और डाड़ी पिक के लिए भी वही देना, प्लीज और छोटी मिस्टर जॉज को क्या चाहिए? डाइनिसौर डाइनसौर? जरूर, पिखलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो जरूर, जरूर को डाइनसौर की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खतम नहीं करना चाहता थैंक्यू मिस्टर अबिट सब मजे करो जरूर, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खतम करनी चाहिए पिखलने और जमीन पर गिरने से पहले ओहो, जरूर की डानसौर आइस कैंडी पिखलकर जमीन पर गिर गई कई बात नहीं जोर्ज, तुम डाडी के आइस क्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगी इतनी ज्यादा गर्मी है कि डाडी पिख सो गए डाडी पिख को गर्मी लग रही है चलो और थन्दा करने के लिए पर पानी डालते अच्छा इडिया है पैपा क्या हुआ आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे इसलिए हमने आप पर पानी डाला अच्छा, थैंक यू पैपा देखो, पानी के गड़े चलो जोर्ज, जूते पहनो पैपा और जोर्ज ने अपने जूते पहने है पैपा और जोर्ज को ऐसा गर्मी वाला दिन पसंद है पर सबसे ज्यादा उन्हें गड़ों में उपर नीचे खूरना पसंद है